जो भी Term-2 में 2024 में आपके आएंगे तो गिव, गिव रीजन टाइप के क्वेश्चन अब बहुत फेवरेट होते हैं एग्जामिनर्स के, इसीलिए आपके Sample paper में दे रखा है। तो ये Sample paper एनुअल जो Annual Term-2 है उसके लिए है। तो अब देख लो क्वेश्चन किस लेवल के हैं। और जो ऊपर डिस्कस किया वो क्वेश्चन तो भाई रामबाण है, आपने देख ही लिया। अगर नहीं देखा है दोबारा शिद्दत से देखना, इस वीडियो को कंप्लीट देखना, आपके साइंस के पेपर में 110% पास हो जाओगे Class 9 2024 में। ठीक भाई, पास होना चाहते हो तो इस तरीके के क्वेश्चन तैयार नहीं करोगे बच्चों वाला तो कैसे पास होगे। ज़्यादा हायर लेवल भी नहीं करनी, एक मीडिएट मतलब क्या था, एक मॉडरेट लेवल की तैयारी करनी है जिसमें कि आप ईजी तरीके से अटेम्प्ट कर पाओ। कंप्लीट पेपर देख लो, इसी तरीके से पेपर तैयार करो, क्योंकि इसी तरह के पेपर आते भी है। समझ लो बात को, तो ज्यादा भागदड़ में मत चलो। कोई आपको बहका रहा है, मतलब कि इधर उधर की बातें बता रहा है, बहुत टफ होगा ये होगा। हाँ भाई, टफ उसके लिए हो सकता है जिसको शिद्दत नहीं पता है कि किस तरीके से किया जाएगा। और अगर Class 9 में साइंस में खास करके पास होना चाहते हो Term-2 में, तो ये Sample paper कर लो। ये Annual Exam के Sample paper आपके सामने आ गए हैं, सर लोग टीचर लोग आपको बता सकते हैं। ठीक है भाई, चलो भाई फटाफट शुरू करते हैं। नमस्ते भाइयों, मेरे भाई आप Class 9 में हो और खास करके साइंस के Term-2 के एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो सही लेवल पे, जो कि आपको पास आउट करवा सकती है, तो ये आपके सामने यहाँ पे एनुअल Sample paper आपको दिख रहा है कि practice question paper annual exam class 9 86 आपके वो आएंगे, कोड आएंगे, जो कि 80 नंबर का पेपर होगा। ये आपके 3 घंटे के होंगे, 5 सेक्शन होगा और 39 क्वेश्चंस होंगे। ये आपके 2023-24 के सेशन में आपको दिखेंगे। तो मेरे भाई सेम पैटर्न को फॉलो करना और क्लास साइंस, Class 9 में साइंस के जो एग्जाम्स होने वाले हैं आपके Term-2 के, मैंने आपको एग्जाम की डेट शीट ऑलरेडी बता दिया कब से एग्जाम शुरू होगा, जाके चेकआउट कर लो। उसी तरीके से भाई इस क्वेश्चन को शिद्दत से देखो, जैसे आपने मैथ्स को बोला, मैथ्स को आपने सारी चीजें कवर की, उसी तरीके से साइंस का कि भाई जिस तरीके से आप अच्छे लेवल पे अटेम्प्ट कर पाओगे। तो ध्यान से सुनो आपको किस लेवल पे क्वेश्चन को तैयार करना है, कंप्लीट सारी चीजें, बस इतना फुल देख लेना इसको, आपका साइंस में 110% पासिंग मार्क्स आ जाएंगे। बस शिद्दत से सुनना, जो जो चीज मैं आपको एक्सप्लेन करके बोलूंगा Class 9 में आपको कोई माइक लाल नहीं रोक सकता। अगर Class 9 में साइंस में खास करके पास होना चाहते हो Term-2 में, तो ये Sample paper कर लो। ये Annual Exam के Sample paper आपके सामने आ गए हैं, सर लोग टीचर लोग आपको बता सकते हैं। ठीक है भाई, चलो भाई ये आपको यहाँ पर दिख रहा है। चलो हम सेक्शन देखते हैं एक बार। यहाँ पे क्या रहा है, यहाँ पे कि जितने भी क्वेश्चन पेपर है ये आपके 4 सेक्शन में होंगे, जो कि 5 सेक्शन में होंगे, 39 क्वेश्चन होंगे। ये आपको होता है सेक्शन ए 20 क्वेश्चन होंगे, यहाँ पे सेक्शन सी जो हो, आई मीन बी जो होगा 6 नंबर का और 6 क्वेश्चन होगा 2-2 नंबर का। ये सारी चीजें बता रखा है, ये आपको इंस्ट्रक्शन, जनरल इंस्ट्रक्शन है, लेकिन एक्चुअल में जो आपके सामने यहाँ पे है ये आप सारी चीजों को ध्यान से समझो कि जो आप यहाँ पे साइंस के अंदर में सेक्शन ए याद रखना, यहाँ पे जो ये साइंस का एग्जाम आप Term-2 में 2024 में देने वाले हो मेरे भाई, फाइनल टर्म कहते हैं Class 9 का, उसमें साइंस के लिए आपके एमसीक्यू में जब भी जान बच पाएगी जब आप एनसीईआरटी को बहुत शिद्दत से पढ़ोगे। तो बस एक ही पॉइंट याद रखना, खास करके इस बार सबसे ज्यादा केमिस्ट्री के एमसीक्यू आपके 2024 में बनेंगे, ये आज आप लिख लो 110%। तो भैया उनकी केमिस्ट्री के क्वेश्चन तैयार कर लो, जैसे आपके यहाँ पे तीसरा चैप्टर ऑटोमोलिक्यूल्स हो गया, ये सारी चीजें स्ट्रक्चर हो गया, ये सारे तैयार करके चलो जब भी आपकी बात बन पाएगी। अगर आपने साइंस में कुछ भी नहीं पढ़ा, जो चैप्टर आपको मुश्किल लगता है आप कमेंट करके बता देना। यहाँ पे शुरुआत में आपसे जैसे आपको बताया कि अपनी क्लास कैसे स्टार्ट होती है एक क्वेश्चन से, तो आप लोग से बहुत हलवा सा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बस आप लोग मुझे ना यहाँ पे आर्गन जो होता है, आर्गन आपको पता है कि एक एलिमेंट है, इसका मुझे एटॉमिक नंबर बता दो कस कितना होता है कमेंट सेक्शन में, ठीक है भाई, एटॉमिक नंबर बता दो क्योंकि वो मेरा फेवरेट लकी नंबर है, समझ रहे हो। तो आर्गन का फटाफट से बता दो। और आर्गन क्या है, नोबल गैस है, फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता। The rate of diffusion will be higher in, किसमें सबसे ज्यादा डिफ्यूजन, हायर डिफ्यूजन होता है। एक ये फिर कह रहा है under normal conditions maximum temperature that can be achieve by the heating water, कहाँ पे आप सबसे ज्यादा मैक्सिमम हीटिंग वाटर, मतलब कि नॉर्मल वाटर की कंडीशन में मैक्सिमम टेम्परेचर कहाँ पे होता है, अचीव कर सकता है वाटर के अंदर 100 पे या 120, 0 पे या 120 प्लस में। करेक्ट सिंबल ऑफ सोडियम, अब ये देखो मैंने अभी आपसे क्या बोला, अभी मैंने आपसे आर्गन देखो, मैंने Sample paper तो सिर्फ मेरे पास आया, मैंने आपके सामने पुट करना शुरू कर दिया। मैंने बोला आर्गन का बताओ कितना है एटॉमिक नंबर, सेम उसी तरह के देखो कितना बच्चा सा सवाल पूछ रहा है। यह है correct symbol of the sodium element. अब बताओ Class 9th में अगर आप टर्म 2 में अंदर पास होना चाहते हो तो इस तरीके के क्वेश्चन तैयार नहीं करोगे बच्चों वाला तो कैसे पास होगे। ज्यादा हायर लेवल भी नहीं करनी, एक मीडियम मतलब क्या है, एक मॉडरेट लेवल की तैयारी करनी है जिसमें कि आप इजी तरीके से अटेम्प्ट कर पाओ। कंप्लीट पेपर देख लो, इसी तरीके से पेपर तैयार करो क्योंकि इसी तरह के पेपर आते भी है, समझ रहे हो बात को। तो ज्यादा भगदड़ में मत चलो, कोई आपको बहका रहा है मतलब कि इधर उधर की बातें बता रहा है, बहुत टफ होगा ये होगा। हाँ भाई टफ उसके लिए हो सकता है जिसको शिद्दत नहीं पता है कि किस तरीके से किया जाएगा और उसके पीछे एक तगड़ा मतलब मास्टर गेमर नहीं है कि जो उसको समझा सके भाई ये क्वेश्चन आएगा इस तरह तैयार करके चल, तो भाई उसी तरीके से आपको फिर तो आप दिक्कत होगी। लेकिन अगर सपोज करो अगर कोई भी हमारे ऑफलाइन पढ़ते हैं इतना तो मैं 110% लिख की तरफ कोई भी बच्चा फेल नहीं होगा। और ऑनलाइन में जो अगर बच्चे ने शिद्दत से सारी चीज़ें समझ ली, समझ रहे हो ना, दिल दिमाग में बिठा लिया, 110% पास हो गए, इतनी गारंटी दे रहा हूँ, ये आज तक का होता हुआ आया है। तो सोडियम का आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ फटाफट से क्या होता है। फिर आपके पास यहाँ पे चार्ज के बारे में बता दिया, फिर आपके पास कंपाउंड के बारे में बता दिया। और एक पॉइंट याद रखना भाई, यहाँ पे एक पॉइंट याद रखना, ये जो कह रहा है particles under the correct representation क्या होता है, प्रोटॉन में प्लस नेगेटिव होता है क्या, प्रोटॉन प्लस पॉजिटिव होता है, इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव होता है या इलेक्ट्रॉन नेगेटिव होता है, इनमें से बताओ मुझे कौन सा, आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ। ये अगर आप लोग मुझे ना सही सही से सारे बच्चे कमेंट करके दिए तो मैं समझूंगा मेरे शेर शेरनी आप लोग सही में पढ़ने वाले हो। ये ऑप्शन है आपके सामने, पहला ऑप्शन है ए एन थ्री दोनों सही है क्या, ये और ये दोनों सही है क्या, इनमें से दिया है दूसरा तीसरा सही है, दूसरा चौथा सही है, पहला चौथा सही है। आप लोग मुझे करके बताओ। ये प्रोटॉन जो है यहाँ प्लस होता है, यहाँ प्लस दिया है, नेगेटिव दिया, इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव नेगेटिव, इनमें से कौन सा सिंबल सही है आप लोग को पता होना चाहिए। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी, प्रोटॉन की खोज किसने की थी, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी, ये आप लोग को पता होना चाहिए। एक ट्रिक याद रखना, याद रह जाएगा, ये होगा ईट पर नाच, क्या हो जाएगा ईट पर नाच, तो ई से होगा इलेक्ट्रॉन और ट से होता है थॉम्सन, क्या होता है ई से इलेक्ट्रॉन, टी से थॉम्सन, अब पी से होता है प्रोटॉन, आर से होता है रदरफोर्ड, नौ एन से होता है ये न्यूट्रॉन, और चौ से होता है जेडविक। ये याद रखना, ईट पर नाच एक ट्रिक रख लेना, आपका सारा इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन सबकी खोज मिल जाएगी, समझे मेरे भाई। तो ये पॉइंट आपको याद रखना, समझे। अब ये बताओ यहाँ पे जो मैंने शुरुआत में आपसे पूछी, the number of valence electron is an atom having the atomic number 14। अगर आपके पास कोई भी 14 एटॉमिक नंबर है तो उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? आपको पता है के होगा, एल होगा, यहाँ पे एम होगा, एन, ये सब आपने पढ़ा है, नहीं पढ़ा तो भाई कमेंट करके बता देना, आपको क्लास रिकॉर्डेड मिल जाएगी ये सारी चीज़ें। तो आपको पता है कि पहले सेल में कितना होना चाहिए, 2 होना चाहिए, दूसरे में कितना होना चाहिए, 8 होना चाहिए। अब रिमेनिंग कितना, 10 हो गया, इतना कितना बचा, 4 बचा। तो मेरे भाई बताओ इनमें से कौन सा ऑप्शन है, क्योंकि आपको पता है कि जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स बच जाते हैं वही आपकी बैलेंस ही कहलाती है। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ क्या होता है। अब 14 का वो किसका जो 14 है इसका एलिमेंट कौन सा है, ये सारे क्वेश्चन यार बहुत हलवे से हैं। आइसोटोप, आइसोबार, ये सारे करके जाना, पेपर में मिलेंगे। अगर आप इस तरीके के क्वेश्चन तैयार नहीं करोगे केमिस्ट्री में तो मेरे भाई आप लोग फिर तो दिक्कत हो जाएगी। तो मैं Class 9th में अगर आप पास होना चाहते हो तो इस तरह के क्वेश्चन तैयार करो और ऊपर जो जो डिस्कस करके बताए वो, और कंप्लीट पेपर देखो तो सही। अभी थोड़ा सा अपने जीवन में 10-20 मिनट खर्च करो, फिर देखो क्या समझ आता है। समझ रहे हो बात को? नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और भाई इतने दिन से क्लास अपलोड नहीं होती, मैंने आपको बताया कि एक्चुअली मेरे भांजा एडमिट था, अभी भाई 72 आवर्स मतलब आईसीयू में होने के बावजूद फिर दोबारा बाहर निकला, 7 दिन सफदरजंग में था, ठीक भाई समझ रहे हो। तो उसके बाद अभी आपके सामने क्लासेस अपलोड हो जाएगी, क्योंकि आज ही मतलब कि रात में आया था। तो मेरे भाई आप लोग को टेंशन फ्री रहना, अब क्लासेस अपलोड होगी, बस आप लोग प्लीज़ सपोर्ट दिखाना, क्योंकि Class 9 10th के बच्चे जान रहे हो वैसे ऑलरेडी इतने नाराज चल रहे क्योंकि उनके लिए क्लास अपलोड नहीं हो रही। तो प्लीज़ आप लोग इस एंड से मतलब अपने एंड से शेयर करना, बस आप लोग से ये रिक्वेस्ट है प्लीज़ यार इस वीडियो को 600 प्लस लाइक में एक बार आप लोग करके दिखाना, जब भी समझते हैं हमारा शेर शेरनी कितनी एक्टिव है। ठीक भाई, ये सारे पॉइंट्स हो गए यहाँ पे। ये देखो एज ये तो टॉपिक कट गया है, ये समझ रहे हो यहाँ पे। ये आपका which is the not a connective tissues, connective tissues कौन सा नहीं है, ये आपके सामने ये साउंड से आ जाएगा। तो ये सारे पॉइंट्स हैं जो कि आपको एमसीक्यू में देखने को मिल सकते हैं, ये आपके ग्रेविटी से मिल जाएगा, तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। तो चलो ग्रेविटी से एक क्वेश्चन पूछता हूँ, ये जो आपके स्मॉल जी है इसकी वैल्यू क्या है कमेंट करके बताओ। और वो जो मून पे जो वेट होता है, यहाँ पे जो मून पे वेट होता है ये 1/6 वेट होता है, आपको पता है। तो मुझे ये बताओ, अगर कोई बंदा अर्थ पे 50, यहाँ पे अर्थ पे अगर 54 केजी का है तो मून पे कितने केजी का हो जाएगा, 1/6 कर देना, इसका आंसर आ जाएगा। इसमें किसी गलती नहीं होनी चाहिए। मैं सभी को कमेंट देखना चाहता हूँ, 500 कमेंट देखना चाहता हूँ, और आप लोग करो, क्योंकि जब तक आप लोग ना अपनी को अप्रिशिएट नहीं करोगे तो जब तक कुछ नहीं होगा। समझ लो बात को। Class 9th और 10th के लिए one of the best SSP है ये, आज आप जाके कमेंट सेक्शन में चेक कर सकते हो। 2023-24 वाले सेशन का तो आएगा ही आएगा, 22-23 वाले का भी चेक कर सकते हो, 21-22 वाले का भी कर सकते हो। समझ रहे हो बात को। तो ये चीज़ आप जरूर करो, जितने भी चीज़ें एक्टिव रहो भाई, हमारे क्लास में एक्टिवनेस चाहिए भाई, चाहे आप कहीं भी मतलब कि ऑफलाइन हो ऑनलाइन हो। ठीक मेरे भाई। The intercalary space in present किसमें, आपने देखा पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, एपिडर्मिक्स, ये सारी चीज़ें देखिए आप। ये सारे टर्म 2 में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, और टर्म 2 MID-TERM के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर करना एक बार, ये पॉइंट समझना। यहाँ पे एक्सेलरेट मोशंस के बारे में बता रहा है, यहाँ पे ये अल्सेशन रीजन भी आ रहा है। अब एक पॉइंट देखो, जो आपके पास यहाँ पे 17 से लेके 20 अल्सेशन रीजन है, यहाँ पे जो आपके 17 से लेके 20 जो अल्सेशन रीजन आ रहा है, ये आपके साइंस में ये अकेला आपको पता है कि ये आपके एनसीईआरटी बेस्ड पे होगा, जो कि आपको 24 में दिखेगा, जैसे इस Sample paper में दे रखा है। और जो क्वेश्चन आपको डिस्कस किया वो भाई दिल दिमाग में बैठा के चलो, एकदम शिद्दत से करके चलो, कर लोगे 110%। मेरे भाई अगर ऑफलाइन में जो शेयर शेयर नहीं उसको तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बट लेकिन भाई जो आप ऑफलाइन से बाहर हो उसके लिए जितना चीज़ यहाँ से बताया जा रहा है इधर आपके फिल्टर होना चाहिए बढ़िया लेवल पे, जब भी आप गेम बना पाओगे भाई। समझ रहे हो, ज़्यादा टफ लेवल का पेपर नहीं होता, हाँ लेकिन टफ होता है, वो ज़्यादा टफ लेवल नहीं होता क्योंकि उसको उस लेवल पे बता दिया जाता है पहले ही। समझ रहे हो बात को। ये सारे सारे सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएगा। ये आपके अल्सेशन रीजन मतलब जब भी कर पाओगे आप, जब अल्सेशन रीजन जब आप एनसीईआरटी की रीडिंग की होगी, तो क्या आप लोगों ने दो, जैसे मैंने आपको टर्म Midterm में बताया था कि आपको भाई एनसीईआरटी कम से कम 2 टाइम्स रीड करनी है, 1 टाइम्स रफली रीड करनी है, सेकंड टर्म अंडरलाइन वाली रीड करनी है। अगर आप जेई में बैठोगे, मेंस में बैठोगे, जो आप टेंथ के बाद चाहते हो डॉक्टर बनना, इंजीनियर बनना, भाई साइंस को ना रगड़ जाओ बढ़िया तरीके से। जो भी जेई में जाना चाहता है वो तो फिजिक्स को अंडरलाइन कर लो बढ़िया लेवल पे, और जो भाई नीट में जाना चाहता है, मतलब कि मेडिकल लाइन में जाना चाहता है, बायो को घोल के पी लो जितना जो टर्म मैं बता रहा हूँ आपको। भाई मैं एक हफ्ते से और एक्सपीरियंस कर रहा हूँ डॉक्टरों को बीच बीच में रह रह के, समझ लो इतने बड़े बड़े हॉस्पिटल में, तो मेरे भाई आप उस चीज़ को समझो, समझ लो बात को जो मैं बता रहा हूँ, बस दिल दिमाग में रखो, क्योंकि तुम्हारे पीछे एक बड़ा मेंटर होना बहुत जरूरी है। मैं तुम्हारे पीछे खड़ा हूँ, टेंशन नहीं लेना है, बस आपको क्या करना है, अपना प्यार दिखाना है। और भाई WhatsApp Group से जरूर जुड़ना, और Instagram पे कोई भी दिक्कत परेशान आप लोग Instagram पे जरूर बता देना, फॉलो कर लेना प्लीज़, वहाँ पे कोई भी दिक्कत परेशान आप लोग वहाँ पे बता सकते हो। अब देखो यहाँ पे अब धीरे धीरे आपके सामने आ रहा है सेक्शन बी, और सेक्शन बी में आपके 21 से 26 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपके Term-2 के क्वेश्चन है जो कि आपके 2024 के Sample paper साइंस में इस तरह के क्वेश्चन दिखेंगे। तो मेरे भाई कर लो बढ़िया लेवल पे, समझे मेरी बात। और इस वीडियो को दो बार देख लेना सही से, जिससे कि आपका माइंडसेट हो जाए, क्वेश्चन लेवल आपको तैयार हो जाए। तो ये इस तरीके का क्वेश्चन बहुत आसान होंगे। आप क्वेश्चन देख ही रहे हो क्या क्या है, फिजिकल ये स्टेट ऑफ वाटर टेम्परेचर पूछ रहा है, यहाँ पे student of the electronic configuration. अब देखो यहाँ का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको देखो, ये ऑफलाइन में हमने भाई इतने सारे करवा दिए ना, मतलब हमारे से नहीं कोई गलत नहीं कर सकती है। अब देखो यहाँ पे 16 है, अगर कह रहा है यहाँ पे अगर एटॉमिक नंबर अगर किसी का 16 है तो ये क्या हमारा करेक्ट, मतलब इट इज अ करेक्ट। आप बताओ यहाँ पे ये क्या करेक्ट है, 6 2 8 ये करेक्ट है। आप मुझे बताओ ये इट इज अ करेक्ट, मेरे बताओ ये आपके 16 ऐसे बना दोगे क्या, 8 और 8 16 इस तरीके से बनेगा? आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ यहाँ पे बनेगा क्या, नहीं बनेगा। और आप लोग जैसे अभी आपने ऊपर देखा तो क्या मुझे बता सकते हो यहाँ पे ये एन ए जो है, एन ए, एन ए के जो एटॉमिक नंबर कितना होता है, एटॉमिक मास तो मैं आपको बता दूंगा, आइसोटोप, आइसोबार, मतलब आयनिक कंपाउंड होता है, ये कंपाउंड कैसे बनता है। फिर जिससे मान लो कि कार्बोहाइड्रेट है, जैसे मान लो सीओ ये ऑक्सीजन है, आप मान लो इसके एटॉमिक नंबर कितना होता है, ये क्रॉस मल्टी कंपाउंड बनता है। ये आपके 3 नंबर के आते हैं मेरे भाई, समझ रहे हो बात को, नहीं किया कर लो बढ़िया लेवल पे, नहीं आता तो कमेंट करके बता दो, मैं आपको सारी चीजें बता दूंगा। बस इतना चीज चाहिए आप लोग से, बस इतना करते जाओगे आपको भाई कोई नहीं रोक पाएगा Class 9th में Term-2 में पास होने से। तो ये सारे पॉइंट्स हो गए, समझ रहे हो बात को यहाँ पे।
तो ये पॉइंट्स हैं जो आपके यहाँ पे ग्रेविटी के भी क्वेश्चंस दिखेंगे, और ग्रेविटी आपके चाहे मोशन की सवाल करो या वर्क एंड एनर्जी के सवाल करो, भाई कम से कम वर्क एंड एनर्जी का अगर आप करना चाहते हो न्यूमेरिकल्स तो भाई कमेंट करके बताना, जो न्यूमेरिकल्स मैंने करवाए वो सारे आपके साथ भी डिस्कस कर लिया जाएगा। मेरे भाई ऑफलाइन में ऑलरेडी ये सारी चीज़ें कवर हो चुकी है, ठीक है भाई, मैं समझे। उस तरह से आपके पास सेक्शन सी है। सेक्शन सी के अंदर में आप देखो सेक्शन सी में किस तरीके का कंडीशन बनने वाला है। ये आपके बड़े बड़े क्वेश्चन होंगे जो मैं आपको यहाँ पे डिस्कस करके क्या बोल रहा था शुरुआत में, मैंने आपको क्या बोला था, जो क्वेश्चन बताऊंगा टर्म टू में भी फंसेगा हंड्रेड परसेंट। अब देखो यहाँ पे कि how are isotope different from isobar and write the application of isotope. तो मैंने शुरुआत में ही अगर कोई ऑफलाइन की हमारे से अगर वीडियो देख रही होगी तो आप लोग कमेंट करके बताना कि क्या तुम्हारे भाई ने ये चीज़ पहले बोल नहीं दिया था कि तीन नंबर में आइसोटोप आइसोबार, चाहे लड़की की शिफ्ट में हो लड़की की शिफ्ट में हो, अब प्राइवेट वाले में तो हंड्रेड टेन परसेंट है, केबी वाले में तो दस परसेंट आएगा, समझ रहे हो। ये भाई एक्सपीरियंस होता है, समझ रहे हो ना। बट आपको टेंशन नहीं लेनी है, जो भी वीक हो सब्जेक्ट आप कमेंट करके बता देना। अब मैं आ चुका हूँ, अब आपको सारी चीज़ें कवर करवा दूंगा। बस जो Class 9th के बच्चे नाराज़ हैं उसकी नाराज़गी को आपको फुलफिल करना पड़ेगा। इस वीडियो को शेयर करना अपने दोस्त यार, प्लीज़ रिक्वेस्ट है। और भाई लाइक नहीं करना, जो नहीं करते ना प्लीज़ कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक आपके भाई पेपर में पास करवा सकता है, क्योंकि वहीं से मोटिवेशन मिलके भाई आपके लिए हम रिकॉर्ड करना शुरू कर सकते हैं, समझ रहे हो बात को। यहाँ पर फंक्शन ऑफ लाइफ, लाइफ ये सारी चीज़ें, यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम भी आ सकता है आपके सामने, कनेक्टिव टिश्यूज के बारे में आ रहा है। फिर आपके सामने यहाँ पर देखो यूनिफॉर्म मतलब कि क्या रहा वेलोसिटी, ये आपके अगर इस तरह क्वेश्चन नहीं किया ना तो ये करके जाओ, और कुली वाला क्वेश्चन इस बार आपके टकराने वाला है, ठीक भाई, समझ रहे हो बात को। तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। और भाई मोशन के जो क्वेश्चन है, मोशन के क्वेश्चन मैं ऑलरेडी टर्म मिड टर्म में जो क्वेश्चन करवाया था ग्राफ वाला मोशन के, वो भी क्वेश्चन आप करके जाना। बस बहुत कम चीजें यार करने के लिए, अगर कर लोगे तो आपका काम सेट है। देखो यहाँ पे द मास ऑफ द कह रहा है मास ऑफ द मार्स इतना है and the KG its moon one, तो मतलब आपको यहाँ पे ग्रेविटी के भी क्वेश्चन आपको करना है, ठीक है भाई, समझ रहे हो बात को। अगर भाई इतना नहीं करोगे तो भाई दिक्कत आ जाएगी। जैसे आपने देखा यहाँ पे कि यहाँ पे कैपिटल जी की वैल्यू दे रखा है, क्या दे रखा है कैपिटल जी की वैल्यू six point seven multiply ten की power minus eleven newton metre K G, ये पॉइंट समझ गए। उस तरह से आपके पास यहाँ पे स्मॉल जी की वैल्यू मैंने पूछा था आपसे क्या होगा, तो अगर आप लोगों ने नहीं बताया तो फटाफट से कमेंट करके बता दो, लाइक नहीं क्यों कर लो, और इस तरह के क्वेश्चन तैयार नहीं किया है तो आज ही एनसीईआरटी में मार्क कर लो, ठीक है। छुट्टियां बहुत होगी, आगे आपकी दिवाली विवाली होगी भैया, उसमें मस्त बिजी रहना ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि आपके Class 9th में ज़्यादा लंबा समय नहीं होगा। और फाइनल टर्म का डेट शीट मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, आप भाई आप यूट्यूब पर सर्च कर लेना फाइनल टर्म या mid term date sheet by S S Pathshala, आपको मिल जाएगा सारा डेट शीट, समझे मेरे भाई। तो उस तरीके से आपके पास साउंड है, साउंड्स के भी एक न्यूमेरिकल्स आ रहे हैं। Will be the above sound audible, audible sound कौन से होते हैं, अभी साउंड करवाया नहीं है, अभी हो जाएगा, समझ रहे हो। आपके मतलब इंफ्रासोनिक होता है, अल्ट्रासोनिक होता है, ये सारी चीजें होती है। What is the different cropping pattern में भी बता रहा है यहाँ पे। फिर आपके सामने सेक्शन डी और सेक्शन डी के अंदर में यहाँ पे देखो जो मैं आपके सामने बात करके दे रहा था मेरे भाई, आप यहाँ पे देखो जिस बच्चे का मैंने बताना कि जिस बच्चे केमिस्ट्री और जिस बच्चे का फिजिक्स बायो तो भाई ऑलमोस्ट सभी कर लेते हैं, अब बायो सभी करा देते हैं, केमिस्ट्री और फिजिक्स के जो क्वेश्चन आपको दे दूं उतना रामबाण समझ के चले जाना, और जो मैंने आपको डिस्कस करके बताया है आप यहाँ पे सामने देखो, write down the chemical formulas following the compound, इनके कंपाउंड के केमिकल फॉर्मूला बनाना है। अब देखो सोडियम नाइट्रेट मैंने करवा दिया, अमोनियम सल्फेट करवा दिया, अमोनियम ऑक्साइड एल्युमिनियम ऑक्साइड करवा दिया। करना क्या होता है, बहुत आसान होता है। इसके भाई सिंबल पता होना चाहिए, वैलेंसी पता होना चाहिए, अब वैलेंसी कैसे फाइंड किया जाता है आपको ट्रिक पता होना चाहिए, बस हो गया। के एल एम एन सेल पता होना चाहिए, समझ रहे हो बात को। अगर आप लोगों ने नहीं किया है कॉमेंट चाहिए, अगर आप लोगों ने कर लिया है तो मुझे फटाफट से आप लोग मुझे बताना। ये सोडियम जो ये निट्रेट होता है, निट्रेट का एटॉमिक नंबर कितना होता है, मैं आपको यहाँ पे ऑप्शन दे देता हूँ। ये 31 होता है, ये 32 होता है, ये 33 होता है। आपको पता है इसकी वैलेंसी कितनी बनेगी, इसकी वैलेंसी आपको पता है कि यहाँ पे प्लस का 1 बनेगा या माइनस का 1, आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना। उसके बाद में यहाँ पे आयंस क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, ये मैंने आपको भाई स्टेट मतलब कि ऑफलाइन में मैंने सेट से न्यू करवा दिया है। ये सारी चीज़ें भाई देखो, मैं वही चीज़ें आपको बिलीव कर रहा हूँ, आप मुझ पर बिलीव रखो मेरे भाई। जो चीज़ आपको वही करवा दिया जाए जो आपके एग्जाम में फंसने, क्योंकि आपको पीएचडी नहीं करनी है, आपको एक बढ़िया नंबर पर एक टैलेंटेड बच्चे के जैसे आपको वही टॉपिक तैयार करना है जो एग्जामिनर्स की फेवरेट होते हैं, वो मैं आपको ऑलरेडी बता रहा हूँ। तो मेरे भाई आप चीज़ों को करके चलो, इतना सफिशिएंट होगा। अगर इतना कर लेते हो तो यही सारी चीज़ें पूछे जाते हैं। ऑटोमेटिसिटी में भी थोड़ा सा इसका टॉपिक इस बार ऊपर नीचे हो सकता है। ये सारे टर्म्स हैं जो आप ये level of diagram, plant cell का भी डायग्राम बनाने के लिए आ सकता है। तो ये सारी चीज़ें देखो, यहाँ आपके रीजन है, यहाँ पे देखो साइंस का फेवरेट जो क्वेश्चन होता है ना सबसे ज़्यादा, देखो गिव रीजन वाला है, जितने भी साइंस के जो आपके सामने साइंस के जो भी टर्म 2 में 2024 में आपके आएंगे तो गिव, गिव रीजन टाइप के क्वेश्चन अब बहुत फेवरेट होते हैं एग्जामिनर्स के, इसीलिए आपके Sample paper में दे रखा है। तो ये Sample paper एनुअल जो Annual Term-2 है उसके लिए है। तो आप देख लो क्वेश्चन किस लेवल के, और जो ऊपर डिस्कस किया वो क्वेश्चन तो भाई रामबाण है, आपने देख ही लिया। अगर नहीं देखा है दोबारा शिद्दत से देखना, इस वीडियो को कंप्लीट देखना, आपके साइंस के पेपर में 110% पास हो जाओगे Class 9 2024 में। ठीक भाई, तो ये पॉइंट है गिव रीजन। ये देखो in direction does the passenger fall when the bus accelerate, ये आपको पता है कि ये मोशन उससे पूछा जा रहा है, जो मतलब कि चचा हमारे कौन था, इसाक न्यूटन के बारे में पूछा, पूछा जा रहा है। ये फील्ड पुल एंड फॉर्स वाले ये हो गया, which are the greater momentum कहाँ पर होगा, तो ये आपके सामने हो जाएगा क्वेश्चन मेरे भाई मोशन से। तो ये आपके पास केस बेस्ड आ रहा है, केस बेस्ड में आपके सामने दिख रहा है यहाँ पे फिजिक्स के और केमिस्ट्री के, मतलब ऑलमोस्ट देखो अगर इस बार की बात करें, देखो नाइन्थ की इस बार जो टर्म 2 है इसकी बात करते हैं Class 9th में जो अभी ऊपर जितना हमने Sample paper डिस्कस किया 2023-24 के एक मटेरियल बेस मान के मेरे भाई उसके अंदर में आपने देखा कि केमिस्ट्री ज़्यादा वेटेज है, फिजिक्स के भी ज़्यादा वेटेज है, बायो को कम वेटेज है, जिसमें कि आपने देखा यहाँ पे जो केस बेस्ड है, केस बेस्ड आपके यहाँ पे फिजिक्स से मिल रहा है और केमिस्ट्री से मिल रहा है। तो मेरे भाई आप इसको करके चलो, जो ऊपर एमसीक्यू बताया और लॉन्ग क्वेश्चन बताया वो करके चलो, इतना आपके लिए सफिशियंट होगा। ये चीज़ आपको फ्री में कोई भी नहीं बताएगा, बट आपको क्या करना है, सिर्फ बिलीव करना अपने ऊपर और एसएसपी पे आपके सामने सारी चीज़ों को Class 9th में आप 110% पास हो गए। बस ये सारी चीज़ें फॉलो करना जो Sample paper में अभी डिस्कस करके बताया, आपके स्कूल ग्रुप में बहुत जल्दी Sample paper भी आ जाएंगे। समझ रहे हो बात को। सबसे पहला एसएसपी है, जैसे आज तक में तो सबसे तेज, उसी तरह एसएसपी अपना सबसे आगे है, समझ रहे हो, क्योंकि आप हमारे सीरियस सपोर्टर हो, आप इतना सपोर्ट करते हो, थैंक यू सो मच। ये होमो हेट्रो आपको पता है कि शुरुआत में Mid-Term में बता दिया था, तो आप लोग करके चलना प्लीज़ यार, इसको 600 प्लस लाइक्स में इस वीडियो को भेजना और प्लीज़ शेयर करना, क्योंकि Class 10th में जितने शेर से नहीं वो बहुत नाराज चल रहे हैं क्योंकि उनकी क्लास अपलोड नहीं हो रही। उनका कहने का मतलब है कि Class 9 पर फोकस डाल रहे हो, ऐसा कुछ नहीं, सबके लिए हमारा बराबर इक्वलिटी है, बट ये थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गई घर में इस चक्कर में। लेकिन आप लोग प्लीज़ सपोर्ट दिखाना, इस वीडियो को अपने दोस्त यार में जरूर शेयर करना, जिससे कि भाई उनको भी थोड़ी मदद मिल सके। और भाई Instagram पर फॉलो नहीं किया प्लीज़ कर लेना, वहाँ से बहुत ज़्यादा आपको मदद मिलेगी, कोई भी दिक्कत होगा आप वहाँ से पूछ लेना, ठीक है भाई। तो ये सारे सारे आपको पता चल गया। थोड़ा बहुत वायु से देखो यहाँ पे आपके क्षितिज ऊर्जा, ये आपको पता है कि अगर आप लोगों ने नहीं किया ना, मैं आपको इंग्लिश सेशन में ला कर देता हूँ। <coughs> सॉरी भाई, देखो मैं आपको यहाँ पे देखो जैसे आप यहाँ पर सामने देख रहे हो कि जैसे यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी, अरे क्या हो गया चाचा, देखो भाई यहाँ पे क्या है, देखो ध्यान सुनो थोड़ा सा प्लीज़ यार, थोड़ा बोर्ड को ऐसा हो क्योंकि एक हफ्ते से चला नहीं है। देखो ये काइनेटिक एनर्जी आपको तो पोटेंशियल एनर्जी, आपको फॉर्मूला मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालते हैं, क्या निकालते हैं। हमारे ऑफलाइन के शेयर से नहीं जितने भी हो प्लीज़ उसको आप लोग से भी रिक्वेस्ट है, आप लोग देख रहे हो तो आप लोग भाई दोबारा से एक बार रिवाइज करो। अगर ऑनलाइन के शेयर से नहीं हो, अगर आपने नहीं किया है, आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ आप लोग कौन से चैप्टर नहीं किया है, कौन से चैप्टर में आपकी दिक्कत है। मैं क्या रहा हूँ, आप 9th में अगर इस चैनल पर आगे 110% पास होगी। MID-TERM का भी बताना आपके साइंस में कितने नंबर आए, आप लोग को पता है फॉर्मूला क्या होता है, आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जो हमारे पास यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी होता है, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आपको पता है कि यहाँ पे होता है वन बाई टू, यहाँ पे होता है एम वी स्क्वायर, ठीक है। और जो पोटेंशियल एनर्जी होता है वो आपको पता है M G H, M G H, M D H मत समझना, एम जी एच मास ग्रेविटी और हाइट, ये पॉइंट समझना। यहाँ पर वन बाई टू मास वेलोसिटी और का स्क्वायर होता है, तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। ये सारे सारे आपके क्या हैं, ये केस बेस्ड है। तो मैंने ऊपर ऑलरेडी बताया था आपको कि जितने भी आपके केमिस्ट्री और फिजिक्स से ही केस बेस्ड आएंगे जो आप यहाँ पे सामने देख रहे हो, एक एक बात आपको 100% सच निकलेगी। बस आपको क्या, आप अपने आप पे थोड़ा सा वर्क करो, अगर नहीं किया है तो। अगर ऑफलाइन के लिए कोई इंटरेस्टेड है तो इस नंबर पे कॉन्टैक्ट कर लो जो सामने आपको डिस्प्ले हो रहा है, समझे मेरे भाई। तो ये पॉइंट हो गया। इस तरीके का आपके सामने क्या है क्वेश्चन आएंगे। अब एक मिनट ध्यान से सुनो मेरे भाई, आपको ये क्वेश्चन दिख गए 39। अगर आपने इस तरह के क्वेश्चन तैयार नहीं किया है, अगर इस टॉपिक को नहीं पढ़ा है तो पढ़ना शुरू कर दो Class 9th में अगर पास होना है Term 2 में। और भाई Term 1 में आपके कितने नंबर आए वो आप जरूर बताना, फिर मैं कुछ कैलकुलेशन करके बच्चों का कमेंट देख के मैं कुछ कैलकुलेटिव पार्ट बता दूं आपको कितने नंबर स्टैंडर्ड लाने हैं, जैसे कि आप पास हो गए, आपके ऑनलाइन रिजल्ट भी आएंगे, ये भी पॉइंट आपको याद रखना, ठीक है। इस वीडियो को अपने दोस्त में प्लीज जरूर शेयर करना एक, और लाइक नहीं किया प्लीज कर देना यार, ठीक है। और आपको जो भी चैप्टर नहीं आ रहा है कमेंट करके बताना, तुम्हारे सामने चैप्टर वो मिल जाएगा, थोड़ा लेट मिलेगा बट मिलेगा डेफिनेटली। और भाई जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन MID-TERM में डाले थे वो जरूर करके जाओ, क्योंकि दोबारा रिवीजन कर लो, क्योंकि वहां से 30% कैरी करके आपके सामने मार्क्स आएगा, समझ रहे हो बात को। तो प्लीज़ इस भाई को बात को समझो, आपके लिए 110% सही की बात बता रहा हूँ, बस इतना फॉलो करो, आप अपने जीवन में आगे बढ़ोगे, टेंशन नहीं लेना क्योंकि एसएसपी तुम्हारे साथ है। Thank you so much and जय हिंद।